कि ऑपरेशन करना है इसका, तो 1.5 महीने तक का टाइम दिया उन्होंने। अगर नहीं हुआ ऑपरेशन तो कुछ भी हो सकता है, इसकी जान भी जा सकती है। मेरे पास तो पैसे हैं नहीं, तो मैं कहाँ से करवाऊँ ऑपरेशन?
बच्चे को पेन होता है, दर्द होता है?
हाँ।
कहाँ पे होता है?
पीछे।
बहुत दर्द होता है?
हाँ।
तो फिर क्या करते हो?
चिल्लाती हूँ।
रो, रोना नहीं, रो क्यों रहा है? रोते नहीं, ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा।
तो मैं कभी इसको अपनी गोद में लेके सुलाती हूँ, कभी किसी बहाने से सुला देती हूँ। रोती है, सीधा सो नहीं पाती है।
मम्मा क्या बोलती है?
हाँ, कहती है, ठीक हो जाएगा।
ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। अभी आप किस लिए रो रहे हो, मुझे बताओ। अब तो हो गया सब कुछ ना? पता कितने पैसे आए अकाउंट में? वो इलाज करके भी बच जाएंगे, वो इलाज होके भी बच जाएंगे पैसे। अब नहीं रोना, अब नहीं रोना।
इनके उस टाइम पे पता नहीं था कि पैसे आएंगे कि नहीं आएंगे। हमें लग, हमें लगा अपने अपने एंड से हमें कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा देना चाहिए, बूंद बूंद से बनता है सागर।
आप उल्टे लेटते थे?
हाँ।
अब सीधे भी लेटना, अब आप ठीक हो जाओगे, ठीक है? अब दर्द नहीं होगा बच्चे को, अब बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा, ठीक है?
जब देखा इसको तो मैंने सबसे पहले आके इसको चूमा, ऐसा लगा कि मैंने अपने छोटे बेटे को चूमा है।
पापा, कहाँ जा रहे हो सुबह मॉर्निंग? मैं, बेटा, मैं बच्ची की हेल्प करने जा रहा हूँ। उसने अपने गुल्लक से मम्मा तीन हज़ार रुपया निकाल के दिया।
ठीक हो जाएगा। सारे अंकल आए हैं, कितने लोग आए हैं, सारे आए हैं ना, सब आपको ठीक करने के लिए आए हैं।
ऐसे लोगों के लिए क्यों सिविल सोसाइटीज को ही मिलके आगे आना पड़ता है? का, काश ये खुद उठ के जाए और इनका इलाज वहां पे ऐसे हो जाए।
मुझे भी दिमाग वाला दिल दे ऐ खुदा, ये दिल वाला दिल बहुत दुख देता है। ऐसा मैंने कहा था दो दिन पहले आपसे, लेकिन मैं गलत था। मैं गलत था। गलत इसलिए भी था क्योंकि अगर दिल का कनेक्शन दिमाग से हो जाए तो दर्द नहीं रहता, एहसास नहीं रहता। दिल जो महसूस करता है। इस कहानी के बाद आप लोगों ने पूरी तरह से दिल से महसूस किया, जो दिल वाला दिल होता है उसी से महसूस किया, और आज आपने संभव कर दिया, आपने संभव कर दिया कि परी को अब इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जो ये बच्ची सात आठ साल से इंतज़ार कर रही थी कि ये दर्द इससे कट जाए, ये दर्द इससे हट जाए, अब इसको और इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। साढ़े पाँच से पौने छः लाख रुपए इनके अकाउंट में डिपॉजिट किए हैं आप लोगों ने। एक बार फिर बता दूं, चार लाख रुपए नारायणा हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने कहा था कि चार लाख का खर्चा है। अगर आपके पास चार लाख हैं तो ये इस दर्द से परी को हम आज़ाद कर देंगे। लेकिन वो चार लाख ये कहां से लाते? लेकिन आप लोगों ने संभव कर दिया मात्र कुछ घंटों में। आज परी की मां के अकाउंट में साढ़े पाँच से पौने छः लाख रुपए हैं और परी का इलाज एक दो दिन के अंदर शुरू हो जाएगा। और हम उम्मीद करते हैं कि अगले आने वाले दस से पंद्रह दिन में परी को इस दर्द से निजात मिल जाए, इसका ऑपरेशन भी हो जाए। अभी भी माँ रो रही है, शायद इसको यकीन नहीं, नहीं हो रहा है। आप अभी क्यों रो रहे हो?
ये नहीं, खुश हूँ मैं, इन लोगों ने मेरी मदद की है, उन सबका मैं धन्यवाद करना चाहूँगी जिन्होंने मेरी इतनी मदद की हुई है।
आपके अकाउंट में जो अकाउंट आपने मुझे दिया था पूजा लक्ष्मी के नाम से, उसमें कम से कम साढ़े पाँच पौने छः लाख रुपए आए हैं। इलाज हो जाएगा अब?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
और मैंने आपसे तब भी कहा था कि ये पैसे सिर्फ परी के इलाज के लिए हैं। अब आप खुश हो, बेटी ठीक हो जाएगी?
हाँ जी, हाँ जी, मैं खुश हूँ।
कुछ कहना चाहते हो?
जी, मैं सबका धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिन जिन लोगों ने मेरी मदद की हुई है उनका धन्यवाद करना चाहूँगी। जो एनजीओ वाले मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनका धन्यवाद, जो हमारे पेन साहब हैं उनका धन्यवाद, उनकी वजह से ये मुहिम शुरू हुई थी, तो सबसे पहले उनका धन्यवाद और आप सबका धन्यवाद।
ठीक है, ठीक है। परी बेटा, अब आप ठीक हो जाओगे?
हाँ।
दर्द होती थी बहुत?
हाँ।
अब नहीं होगी। आप उल्टे लेटते थे?
हाँ।
अब सीधे भी लेटना, अब आप ठीक हो जाओगे। ठीक है, अब दर्द नहीं होगा बच्चे को, अब बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। ठीक है, आप लोगों ने मुमकिन कर दिया। माता जी, तुस कहंदे कि नहीं होना, कक्ख नहीं होना, बड़ी मुश्किल है, बुरे हालात न, होई गेआ सब कुछ?
आहो।
रोआ दे कैह्ली हून? हून कैह्ली रोआ दे? हून ते सब ठीक होई गेआ। हून बच्ची बी ठीक होई जानी, थोह्ड़े पैसे बची बी जाने, इ'नें बच्चियें दे कम्म आने अग्गें।
अच्छा, चलो ठीक है, बड़ा शुक्रिया थुआढ़ा।
इन लोगों के पास शब्द भी नहीं है, शायद यकीन नहीं हो रहा है, यकीन होता भी नहीं है, यकीन होता भी नहीं है कि सात आठ साल से ये परिवार मुश्किल में था। जब पूजा लक्ष्मी के पति की मृत्यु हो जाती है अचानक एक्सीडेंट के दौरान, तो उसके बाद हालात और भी ख़राब हो गए, हालात बद से बदतर हो गए। आयुष्मान भारत का कार्ड इनके पास नहीं था, विडो पेंशन इनके पास नहीं थी, लेकिन कुछ लोगों की हेल्प से, उनसे भी मिलवाऊंगा आपको, आयुष्मान भारत का कार्ड इनका बन जाएगा, शायद आज शाम तक या कल सुबह तक इनके हाथ में आ जाए। और इन लोगों ने फैसला किया है, मैं इनसे बात कर लेता हूँ, कहाँ पे जा रहे हो इलाज करवाने के लिए?
जी, मैं चाहती हूँ कि यहाँ नारायणा हॉस्पिटल में हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि ये मेरे घर के पास पड़ता है तो मुझे परेशानी नहीं होगी आने जाने में, इसीलिए।
नारायणा में अच्छा। तो पहले भी डॉक्टर से यहाँ पे चेकअप करवाया था?
हाँ जी, हाँ जी, करवाया।
उन्होंने क्या बोला था, ठीक हो जाएगा?
उन्होंने बोला था ठीक हो जाएगा जी।
अभी डॉक्टर किसी का फ़ोन आया था, कोई बात हुई है किसी से?
हाँ जी, हाँ जी, उन्होंने कहा था कि आप आओ तो ठीक हो जाएगा, श्योरिटी दी है उन्होंने।
ठीक हो जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी।
ठीक हो जाएगा। जनाब, मैं आपसे भी, नारायणा हॉस्पिटल की जो मैनेजमेंट है उनसे भी गुजारिश करूंगा, लोगों ने अपना खुला दिल दिखाया है। जो आपने डिमांड की थी, जो खर्च आपने बताया था, वो इस काबिल हो गए हैं। लेकिन जनाब, अगर आप कुछ दरिया दिली दिखा दो, क्योंकि मुझे लगता है कि नारायणा जब यहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ था, इन लोगों ने अपनी ज़मीनें दी थी, और तब ये भी कहा गया था कि ये लोग अगर किसी मुश्किल में आ जाएंगे, किसी किसी ऐसी बीमारी से ग्रस्त हो जाएंगे, तो नारायणा इनका ध्यान रखेगा। मुझे लगता है वो वक्त आ गया है, वो वक्त आ गया है। आप ज़रूर इनसे फीस चार्ज कीजिए, लेकिन इतनी ही कीजिए जो आप कर सकते हो, जो आपके मन में आए। अगर आप एक आदमी से नहीं भी कमाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है? उस ऊपर वाले की दरगाह में, उस ऊपर वाले के रजिस्टर में आप लोग रजिस्टर हो जाओगे, तो आप अब कुछ कर सकते हैं। बाकी सिविल सोसाइटी ने इनके हाथ जो हैं वो मजबूत कर दिए हैं, वो हाथ मजबूत कर दिए हैं, इलाज जल्द शुरू हो जाएगा। और इन्होंने कहा था कि हालात ऐसे हो जाते हैं कि हफ्ते के, महीने के आखिर में हमारे पास राशन भी नहीं होता। राशन इनके पास काफ़ी आ गया है, कल भी आया था, कल संदीप साहब मुस्कान चैरिटेबल ट्रस्ट वो कल भी राशन लेके आए थे। आज भी ये यशपाल जी हैं नई बस्ती से, इन्होंने राशन भेजा है, बहुत सारा राशन, शायद 3-4 महीने का होगा ये राशन। यशपाल जी हैं, बब्बल जी, अनु चौधरी, दलबीर बिट्टू, पंकज भंडारी, ये सब लोग हैं जिनकी जिनकी कंट्रीब्यूशन इसमें रहती है। पप्पू जमवाल, दिनेश शर्मा जी, परमिंदर कौर जी, जगदीप शर्मा, हरदेव सिंह और जीएस टेक्सटाइल हैप्पी जी, सब नई बस्ती से ये लोग हैं। इन्होंने ये सेवा यहाँ भेजी है। और कुछ बच्चे हैं जिन्होंने परी को देखा, छोटे बच्चे हैं, उन्होंने इनके लिए कुछ टॉफ़ीज़ वगैरह, कुछ चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक्स भेजी हैं, शायद अपने मनी बैंक से कुछ पैसे निकाल कर। सोहम गुप्ता, आदविक गुप्ता, आदू, जानवी चौधरी, ये भी नई बस्ती से हैं। ये छोटे बच्चे हैं, इन्होंने कुछ सामान भेजा है, ये ज़रूर इनके काम आएगा। उसके बाद जो सेवा आप लोगों ने की उसका कोई मोल नहीं, उसका कोई भी मोल नहीं। एक नानक नगर का ग्रुप है, मेरी उनसे बात हुई, शायद वो कल या परसों वो भी आएंगे। वो कुछ लोग अपने अपने लेवल पर हर कोई कोशिश कर रहा है, वो लोग भी इनके पास आएंगे। और ये नंबर है, ये सब नंबर है। और उसके बाद इससे कहीं ज़्यादा नंबर, शायद हज़ारों में वो तादाद होगी जिन्होंने अकाउंट में डिपॉजिट किया और ये सुनिश्चित कर दिया कि अगले 10-15 रोज़ के अंदर परी ठीक हो जाएगी। 5.5 से 5.75 लाख रुपया डिपॉजिट किया है इन्होंने अकाउंट में। ये पंच साहब हैं जिन्होंने ये कहानी मुझे बताई थी, मुझे कॉल किया था, फोटोग्राफ भेजे थे और ये कहानी इन्होंने आज से 10-15 दिन पहले मुझे बताई थी। इन्वेस्टिगेशन में टाइम लगा, कब, कहाँ, क्यों, कैसे, अर्निंग हैंड क्या है, कितनी ज़मीन है, वो सब हमें सर्च करना पड़ता है, फिर हम स्टोरी को अंजाम देते हैं। पंच साहब, जो आपने मुझे बताया था वो सब सटीक बैठा, ठीक था?
ठीक, ठीक।
मदद हो गई इनकी?
बिल्कुल राइट सर, सभी ने जितना भी इन लोगों का योगदान रहा, इन लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ कर भाग लिया है, बहुत मदद की है।
क्या करने जा रहे हो अभी, कब इलाज शुरू होगा?
अब इस परी का सर हम कल के लिए जा रहे हैं हॉस्पिटल में, उन्होंने बुलाया भी है, इसका जो भी पहले भी ट्रीटमेंट वहाँ हुआ है, तो वहाँ के डॉक्टर महेंद्रपाल जी हैं, जेपी सिंह जी हैं, उन्होंने हमें कल के लिए बोला कि सिर्फ आयुष्मान कार्ड के लिए वेट कर रहे थे हम। शायद जो मुस्कान ट्रस्ट है, एनजीओ वाले हैं, इन्होंने ये पूरा जितना भी स्ट्रगल किया है, आयुष्मान कार्ड जो भी है शाम तक मिल जाएगा, तो कल हम निश्चिंत निकलेंगे।
कल निकलेंगे।
बिल्कुल राइट सर।
बहुत बढ़िया। ये मुस्कान चैरिटेबल ट्रस्ट से संदीप साहब हैं, ये परसों स्टोरी चली थी, शायद कल भी यहाँ आए थे। संदीप साहब, भागदौड़ हुई कल आयुष्मान भारत का कार्ड बनाने में।
बिल्कुल जी, कल मैं यहाँ पहुँचे हम लोग और सबसे पहले हमने स्टोरी में ये देखा कि इनके पास ये बीच में कह रहे हैं राशन नहीं है खाने के लिए, तो हमारे कटरा से मदन लाल जी, उनका फ़ोन आया, उन्होंने कहा ये राशन मेरी तरफ से लेके जाना, और भी कपड़े और सोनू मेरे साथ है, हमारे मेंबर्स हैं, वो आए थे। फिर जब हम यहाँ इनके पास आए तो हमने देखा कि इनके घर पे एक कार्ड जो है इनकी दादी का बना हुआ है आयुष्मान का, और वो कार्ड जो है बच्ची का नहीं बना है। तो मैंने फिर बीएमओ से बात की, एसडीएम साहब से बात की, तो उन्होंने कहा आप कल जो है इनको ले आना। आज हम सुबह गए थे, इनका अटैच हो गया, नाम अटैच हो गया। ये इनकी जो दादी है उसका भी कार्ड अगर दिखाएंगे तो उसमें नाम आ जाएगा।
जिनने बड़े एफर्ट लगाए, आयुष्मान भारत का कार्ड बन गया, राशन भी मुस्कान चैरिटेबल ट्रस्ट ने दिया। उसके साथ ये सुखदेव साहब हैं, ये हमेशा लोगों की मदद के लिए तत्पर रहते हैं, यहाँ भी आए हैं आज। सुखदेव जी, क्या करने जा रहे हैं?
सर, स्टोरी जब आपकी देखी थी मैंने तो इस बच्चे में मुझे अपना छोटा बेटा नज़र आया था, क्योंकि इसकी शक्ल बिल्कुल मेरे बेटे पे जाती है। वो आपके स्टोरी पे भी आया था एक बार।
हाँ, हाँ।
जब देखा इसको तो मैंने सबसे पहले आके इसको चूमा, ऐसा लगा कि मैंने अपने छोटे बेटे को चूमा है। ज़रूर मदद करूँगा, इतने लोगों ने मदद की है इसकी, तो मैं भी कैश देना चाहूँगा बस, और कुछ नहीं सर।
बहुत बढ़िया। सुखदेव साहब 10,000 रुपये की मदद इनकी करने जा रहे हैं। सुखदेव जी, आप प्लीज़, क्योंकि ये वो नंबर है, ये वो लोग हैं जो जम्मू के रहने वाले हैं, आसपास रहने वाले हैं, तो इनको लगता है कि हमारी थोड़ी सी कोशिश शायद किसी की ज़िंदगी बचा दे, शायद किसी की ज़िंदगी बचा दे। ये हेल्पिंग हैंड ट्रस्ट, चिंकल थापा जी इनके चेयरमैन हैं। सतपाल जी।
जी।
क्या मदद करने जा रहे हैं?
आज जैसे हमने इसके बच्चे की स्टोरी देखी तो बच्चे का दुख देख के तो बहुत दिल पिसस गया। फिर हमने सोचा राशन नहीं, आज इनकी कैश में मदद करेंगे कि ये बच्ची ठीक हो जाए, जल्दी ही ठीक होकर अपने परिवार में खेले खुले। आज हम 10,000 इस बच्ची के देने आए हैं और आज हमारी कैश की सेवा है।
Please go ahead. ये वो नंबर है जो मैंने पहले आपको बताया, जो सुनिश्चित कर देता है, जो सुनिश्चित कर देता है कि इस बच्ची की मदद में कोई भी जो चीज़ है वो ना रहे। उसके साथ साथ आपको बता दूं, संदीप साहब दूसरे ही दिन आ गए थे मेरी कहानी चलने के बाद, और राहिल साहब ये भी दूसरे दिन यहाँ आए थे। पता नहीं मुझे क्रॉस चेक करने के लिए आते हैं, क्या करने के लिए आते हैं, लेकिन आज आते हैं यहाँ पे देखने के लिए। राहिल साहब।
जी भैया।
क्या देखा आपने और क्या करने जा रहे हो इस बच्ची के लिए?
बेसिकली मैंने जब वो जब इसकी पेन देखी लड़की बेटी की परी की, तो मेरे से रहा नहीं गया, तो मेरे को लगा सुबह जाना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें भी, हमारा फ़र्ज़ बनता है, अगर हम कुछ भी डोनेट कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, हमें भी अपने लेवल पे इन्वेस्टिगेट करना चाहिए केस की केस जेन्युइन है भी है कि नहीं।
एब्सोल्युटली।
हमें अपने लेवल पे होना चाहिए, किसी को ब्लेम करने से अच्छा है क्रॉस चेक खुद करना चाहिए। तो मैंने जब क्रॉस चेक करा तो लगा कि ये ऑथेंटिक, 100% ऑथेंटिक केस है।
तो मेरे से रहा नहीं गया। फिर मैंने सोचा कि अगर तो हम इनको कुछ मॉनेटरी टर्म में, क्योंकि इनके उस टाइम पे पता नहीं था कि पैसे आएंगे कि नहीं आएंगे, हमें लग, हम्म, हमें लगा अपने अपने एंड से हमें कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा देना चाहिए, बूंद बूंद से बनता है सागर।
एब्सोल्युटली,
तो हमने कोहली भैया ने, मैंने, विशाल भैया ने मिल के तैंतीस हज़ार दो सौ रुपये, ये रेडी वाला एक भाई है उसने दो सौ रुपये दिए, ये तैंतीस हज़ार दो सौ रुपये है। मैं चाहता हूँ इनको दूँ, इनकी थोड़ी सी जो बर्डन है मेडिकल एक्सपेंस के वो ठीक हो थोड़े से।
बिल्कुल। आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम विशाल ठाकुर है।
विशाल जी, क्या लगा आपको ये कहानी देखी आपने?
मैं कल शाम को ये स्टोरी देख रहा था, मेरा बच्चा पास में बैठा था। तो जब स्टोरी देख रहा था मैं, तो मेरा बेटा बोला, पापा इस बच्ची को क्या हुआ है? मैं बेटा इस बच्ची को डोगरी में बोलते हैं बुब्बू हुआ है, मैं इसको बुब्बू। वो बोलता है पापा आप मेरे नानू को लेके हॉस्पिटल इस बच्ची को भी ले जाओ।
हम्म,
फिर मैं रोया, काफ़ी रोया। फिर उसने बोला पापा कहाँ जा रहे हो सुबह मॉर्निंग? मैं बेटा मैं बच्ची की हेल्प करने जा रहा हूँ। उसने अपने गुल्लक से मम्मा तीन हज़ार रुपया निकाल के दिए। वो तीन हज़ार रुपये मैंने राहिल भाई को दिया। तो ये छोटी सी मदद कर रहा हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया विशाल जी। सुरेश कोहली साहब जो कठुआ से आते हैं, उन्होंने भी दस हज़ार की मदद भेजी है। बाकी विशाल जी और राहिल साहब ने मिलकर तैंतीस हज़ार कुछ इन्होंने तैंतीस हज़ार दो सौ रुपये इन्होंने दिए हैं।
दो सौ रुपये
राहिल साहब आप दे दीजिए। और कोहली साहब और राहिल साहब ने मुझे स्टार्ट में बोला था कि हमें नहीं पता कि अकाउंट में कितना डिपॉजिट होगा, ये नहीं पता है, लेकिन जितना भी डिपॉजिट होगा, अगर चार लाख का आंकड़ा हम नहीं टच कर पाते हैं तो हम लोग इसकी हेल्प करेंगे। मुझे याद है कोहली साहब का मुझे फ़ोन आया था कि आप मुझे एक पर्टिकुलर दायरे में मत बांधो, जो भी रह जाएगा हम देख लेंगे, लेकिन इलाज इसका परी का ज़रूर करवाएंगे। रेखा जी, बड़ी दूर से आए हैं आप, अकेली आई हैं बड़ी दूर से?
नहीं सर, अकेले तो नहीं हूँ, इतने भाई लोग हैं सर मेरे साथ।
काफ़ी लोग साथ आए हैं।
तो सर फाइनेंशियली करूँगी थोड़ी।
क्या मदद करने जा रहे हैं?
तो एक मोहि-, मोहिता जी हैं, मोहिता दीपक बलोत्रा, तो उन्होंने भी मेरे हाथ पैसे भेजे हैं कुछ इनके लिए, तो वो कार्ड में ही हैं, तो ये दूंगी तो खुद से भी।
ठीक है, कुछ आपसे मदद करेंगे।
हाँ जी, हाँ जी।
बहुत बढ़िया। जाइए रेखा जी, आप कर दीजिए मदद। और उसके साथ साथ ये शुभम साहब हैं। शुभम साहब, क्या हेल्प करने जा रहे हैं?
सर फाइनेंशियली हेल्प करूँगा थोड़ी बहुत, तो मेरे को भी किसी ने पैसे भेजे हैं, शर्मा जी हैं कोई और अखिल चाड़क हैं, तो उन्होंने फाइनेंशियली हेल्प भेजी है।
बूंद बूंद से सागर बढ़ता है, ये सागर आज भर जाएगा।
जी भैया, बिल्कुल बिल्कुल भैया, ओके।
प्लीज़ शुभम साहब आप जाएं। मुझे लगता है कि मैंने सबको कवर कर लिया, मुझे लगता है मैंने सबको कवर कर लिया। कार्तिक साहब, कार्तिक साहब, ये नाम आप जब भी कार्तिक साहब का नाम आता है तो मैं आपको एक कहानी जो है याद करवा देता हूँ रमा देवी की। हालत बड़ी ख़राब थी, आज वो लेडी बिल्कुल सही है। कार्तिक साहब का उसमें अहम रोल था। शायद मेरी पहली मुलाकात इनसे वहीं हुई थी कार्तिक साहब से। आज ये इन्होंने फैसला किया कि मुझे याद है, मुझे याद है कि सबसे पहला कॉल कार्तिक साहब का मुझे आया था। सबसे पहला कॉल जो कार्तिक साहब का, शायद अभी मैं वापस ही जा रहा था यहाँ से, रास्ते में कॉल आ गया था। कार्तिक साहब, क्या लगा था आपको?
सर इस बच्ची को देख के तो मतलब देखो ना कितनी क्यूट सी बच्ची है मतलब देख के लग रहा है कि कितनी परेशान है ये बच्ची। सर आपको तो आज दिल से सल्यूट करता हूँ मैं। सर आप स्टोरी करते हैं ये सारे लोग इन सबको मैं सल्यूट करता हूँ हम सब तक ये पहुँचती है। लेकिन एक बड़ा दुख रह जाता है सर कितनी स्टोरियों तक रविंदर जी पहुँचेंगे? कितने लोग रह जाएँगे?
सिर्फ एक परसेंट, zero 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 point one percent.
हाँ कितने परसेंट Stories तक आप पहुँचेंगे? क्या लगता नहीं है कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन हम स्मार्ट सिटीज़ की तरफ जा रहे हैं हम स्पेस में अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं? सब थोड़ा सा एक मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा एडमिनिस्ट्रेशन से हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट प्राइम मिनिस्टर साहब से कि हेल्थ का थोड़ा सा बजट बढ़ा दीजिए। ऐसे लोगों के लिए क्यों सिविल सोसाइटीज़ को ही मिलके आगे आना पड़ता है?
Absolutely.
का, काश ये खुद उठ के जाए और इनका इलाज वहाँ पे ऐसे हो जाए। आयुष्मान कार्ड लेके जाना ये लेके जाना मजबूर है आदमी इतना।
ऐसी कितनी परियाँ होंगी और कितनी
कितनी परियाँ जो है उनका इलाज जो है वो रह जाता है। क्यों? किस वजह से? कि उनके पास शायद रविंदर जी नहीं पहुंच सकते उनके पास ये मुस्कान चैरिटेबल ट्रस्ट नहीं पहुंच सकते राहिल भैया नहीं पहुंच सकते या जितनी ये सिविल सोसाइटी है वो नहीं पहुंच पाती तभी उनका इलाज रह जाता है। तो अगर उन स्मार्ट सिटीज़ की जगह हेल्थ जैसी बेसिक आज मैं बेसिक नीड ही कहूँगा इसको अगर इस बेसिक नीड पे सरकार ज़्यादा ध्यान देना शुरू करे तो कितनी परियों की जान बच जाए। और सर एक चीज़ और कि आज जितना भी अमाउंट हमारे से गैदर हुआ मैंने आपको दस हज़ार बोला था लेकिन वो अमाउंट थोड़ा बढ़ गया।
एब्सोल्युटली।
ये सिर्फ मेरी तरफ से नहीं आपको याद होगा हरजोत जी आए थे कुछ कंट्रीब्यूशन उनका है। एक हमने एक छोटी सी मोहल्ले में एक कमेटी टाइप बनाई हुई है उनमें बहुत सारे लड़के मिल के उनकी तरफ से थोड़ा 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 जो अमाउंट गैदर हुआ है आज मैं ये परी को उनकी तरफ से भी डिनोट करना चाहता हूँ। उन सबका मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो हम पे भरोसा करते हैं आप पे भरोसा करते हैं कि तभी इन लोगों की मदद हो पाती है।
थैंक यू साहब। साहब आप कर लीजिए जो आपने उनको मदद करनी है। और ये थे कार्तिक साहब। और मुझे याद है, मुझे याद है अभी भी कि जब मैं कहानी यहाँ पे करने आया था, शुक्र है यहाँ फोर जी चल पड़ा अब, मैंने यहीं से कहानी अपलोड कर दी थी एडिट करने के बाद, और रास्ते में था, सबसे पहले फ़ोन मुझे कार्तिक साहब का आया था। ये कहानी थी अनिल खुल्लर साहब, उनका नाम लेना यहाँ बहुत ज़रूरी है। अनिल खुल्लर साहब ने मुझे कहा, रविंद्र जी मैं आ तो नहीं पाऊँगा, लेकिन मैं वहाँ विज़िट ज़रूर करूँगा, मैं विज़िट ज़रूर करूँगा, जो भी चीज़ें होंगी, जो भी चीज़ रह जाएगी तो हम यहाँ बैठे हैं। ये वो नंबर है जो सामने आने वाला है आगे। लेकिन आपकी जानकारी के लिए अब मैं ये भी बता दूं जनाब, जिन्होंने अकाउंट में डिपॉजिट किया है बंद कर दीजिए, आप डिपॉजिट मत कीजिए। और पिछली रिपोर्ट में मैंने कहा था कि आपकी ज़रूरत है, चार लाख की ज़रूरत है, परी का इलाज हो जाएगा, इस दुख से ये निकल जाएगी, इस दर्द से निकल जाएगी। आज मैं फिर कह रहा हूँ, उसी घर में खड़े होकर कह रहा हूँ, आप अकाउंट में डिपॉजिट करना बंद कर दीजिए। साढ़े पाँच पौने छः का आंकड़ा है जो अकाउंट में डिपॉजिट हुआ है, और मुझे लगता है साठ सत्तर हज़ार शायद अभी इनको कैश मिल गया है, काफ़ी है। जिस मकसद को लेकर हम चले थे वो मकसद पूरा हो गया। श्री गुरु अमरदास सेवा दल, वो लोग भी आना चाहते थे, लेकिन वो भी कुछ फाइनेंशियल हेल्प करना चाहते थे। लेकिन बात यही है कि साढ़े पाँच, पौने छः लाख डिपॉजिट हो गया है, कहीं और परियाँ होंगी, कहीं और लोग होंगे। तो हमने ही उन्हें कहा कि आप होल्ड कीजिए, क्योंकि ज़रूरत नहीं है। ये कहानियों का सिलसिला यहाँ रुकने वाला नहीं है, ये रुकने वाला नहीं है। ऐसे और कई लोग होंगे जिनको उस उस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए वो आज यहाँ पे नहीं आए, लेकिन वो भी आने वाले थे। भाई यही था जनाब, इस कहानी को हम छोड़ने वाले नहीं हैं, हम लगातार इसका अपडेट आपको देते रहेंगे। परी किस हालत में है, नारायणा में इसका ट्रीटमेंट होने जा रहा है। एक बार फिर नारायणा की मैनेजमेंट से मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं जनाब, सिविल सोसाइटी ने पॉसिबल कर दिया, घर से परी का हाथ थाम कर नारायणा के गेट तक पहुंचा दिया। आगे आपने खींचना है अंदर तक, और आप कितना सॉफ्टली इसका हाथ पकड़ते हो ये आप पर डिपेंड करता है। मेरे सॉफ्टली का मतलब मतलब है कि आप क्या परी को दोगे। माँ वैष्णो के चरणों में नारायणा स्थापित है, तो इस कंजक के लिए इतना तो बनता है आपका, इस कंजक के लिए इतना तो बनता है। मुझे उम्मीद है आपसे, आप ज़रूर कुछ ना कुछ राहत इनको ज़रूर दोगे। फिर से मैं रिपोर्ट करूंगा जब परी ठीक हो जाएगी, और लगातार इसका FollowUp मैं करता रहूंगा। बस यही था जनाब। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state Sentinel के लिए।